दोस्तों, अक्सर आप सुनते रहते हैं कि भारतीय रुपया डॉलर के मुकाबले कमजोर हो गया है और रुपए की कीमत अंतर्राष्ट्रीय बाजार में लुढ़क गई है। रुपया कमजोर होने से हमारे देश में क्या फर्क पड़ता है? जब डॉलर 70 रुपए था तब भी आटा 25 रुपए और दूध 50 रुपए किलो मिल रहा था, और आज जब डॉलर 83 रुपए हो गया तब भी हमें समान रेट पर ही चीजें मिल रही हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि फिर ऐसे में भारतीय मुद्रा के कमजोर होने से फर्क क्या पड़ता है। दरअसल इसका बहुत बड़ा असर देश की अर्थव्यवस्था पर पड़ता है। भारत को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कोई भी सामान खरीदने के लिए ज्यादा कीमत चुकानी पड़ेगी। आज के समय एक डॉलर की कीमत 80 रुपए से भी ज्यादा हो गई है। अगर बात करें सन 1947 की, जिस समय देश आज़ाद हुआ था, कहा जाता है कि उस समय एक डॉलर 1 रुपए के बराबर हुआ करता था। डिवैल्यूएशन और डेप्रीशिएशन ऑफ करेंसी के कारण पिछले 77 सालों में रुपया लगातार कमजोर होता चला गया। लेकिन क्या होगा अगर अचानक 1 रुपया और 1 डॉलर एक समान हो जाए? मान लो रातों रात 1 रुपए की वैल्यू 1 डॉलर के बराबर हो जाए, तो इसका भारत के लोगों और भारत की इकोनॉमी पर क्या असर पड़ेगा? क्या इससे देश को सिर्फ फायदा मिलेगा या फिर कोई नुकसान भी होगा? आज की इस वीडियो में हम इस बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे अनुरोध है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, किसी भी देश की करेंसी को रेगुलेट करने की जिम्मेदारी उस देश के गवर्नमेंट सेंट्रल बैंक पर होती है। भारत में यह जिम्मेदारी भारतीय रिजर्व बैंक की है। अगर आप ऐसा सोचते हैं कि किसी देश की करेंसी की वैल्यू अगर दूसरे देश से हाई है तो उस देश की इकोनॉमी भी स्ट्रांग होगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर ऐसा होता तो कैसे एक बांग्लादेशी टका में 1.4 येन होते हैं, जो कि जापान की करेंसी है, जबकि जापान की इकोनॉमी बांग्लादेश से कहीं ज्यादा स्ट्रांग है। दोस्तों, वैसे तो ये एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन है, क्योंकि ऐसा रियलिटी में रातों रात होना पॉसिबल नहीं है। लेकिन मान लो अगर अचानक से रात को भारत के प्रधानमंत्री ये ऐलान कर दें कि आज से 1 रुपया 1 डॉलर के बराबर हो जाएगा और यह रात 12 बजे के बाद लागू होगा, अगले दिन से ही भारत की दशा बदलने लगेगी। देश का हर नागरिक अमीर हो जाएगा। 10,000 रुपये कमाने वाला व्यक्ति भी अब 10,000 डॉलर कमा रहा है, यानी उसकी कमाई 83 गुना बढ़ गई है। देश में महंगाई खत्म होने लगेगी, बाहर से आने वाली चीजों के दाम में भारी कटौती देखने को मिलेगी, देश में इंपोर्ट सस्ता हो जाएगा। आज आईफोन के लिए भारत में 80,000 रुपये चुकाने पड़ते हैं, वहीं अमेरिका में ये कीमत 1,000 डॉलर के आसपास होती है। 1 रुपया और 1 डॉलर बराबर होने पर आप 1,000 रुपये में आईफोन खरीद पाएंगे। आपको सामान सस्ते में मिलना शुरू हो जाएगा और लग्जरी आइटम्स खरीदना बहुत ईजी हो जाएगा। कच्चा तेल सस्ता हो जाएगा, गैस के दाम भी कम हो जाएंगे। भारतीय लोगों के लिए विदेश में घूमना, खाना पीना, शॉपिंग सब कुछ सस्ता हो जाएगा। जिस देश के टूर के लिए अभी आपको लाखों रुपए खर्च करने पड़ते हैं, वह टूर सिर्फ हजारों रुपए में हो जाएगा। विदेश में शॉपिंग आपकी सोच से भी ज्यादा सस्ती हो जाएगी। आज भारत में 5-10 रुपए में भी कुछ खास खाने को नहीं मिलता, वहीं अमेरिका में आपको 4-5 डॉलर में बर्गर जैसी चीज आसानी से मिल जाएगी। इसके अलावा विदेशों में जाकर पढ़ाई करना भी काफी सस्ता हो जाएगा।
देश में गाड़ियां भी बहुत सस्ती हो जाएंगी। 10 से 15 हज़ार रुपए में आपको गाड़ियां मिल जाएगी। 1 लाख रुपए में तो आप महंगी से महंगी गाड़ी अपने घर ला सकते हैं। देश में तेल की कीमतें भी बहुत कम हो जाएगी। भारत फिलहाल 80% से ज़्यादा तेल अन्य देशों से आयात करता है। मान लीजिए पहले भारत ने 1 करोड़ डॉलर में सारा तेल खरीदा था, अब भारत को इतना ही तेल सिर्फ 1 करोड़ रुपए में मिल जाएगा। सस्ता तेल मिलने से देश में पेट्रोल, डीजल और नेचुरल गैस की कीमतें बहुत कम हो जाएगी, जिससे भारत में ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट भी सस्ती हो जाएगी। लेकिन गाड़ी और पेट्रोल सस्ता होने की वजह से लोग प्राइवेट व्हीकल का ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे, जिससे सड़कों पर ट्रैफिक जाम की समस्या बढ़ेगी और ज़्यादा गाड़ियों से वातावरण भी प्रदूषित होगा। आज भारत के हज़ारों लोग विदेश जाकर नौकरी करते हैं, क्योंकि उन्हें वहां पर सैलरी डॉलर्स के हिसाब से मिलती है। लेकिन जब डॉलर और रुपया बराबर हो जाएगा तो भारत के लोग भारत में ही नौकरी करेंगे। अब भारत का दिमाग भारत में ही रहेगा, क्योंकि जब सैलरी उतनी ही मिलेगी तो भला क्यों कोई अपने देश और परिवार से दूर जाना चाहेगा, और ये भारत की इकोनॉमी के लिए भी अच्छा होगा। आप बस ये समझ लो कि 1 रुपया अगर 1 डॉलर के बराबर हुआ तो हर वो चीज़ सस्ती हो जाएगी जो विदेशों से इंपोर्ट की जाती है। दोस्तों, आपको ये सारी बातें सुन के बहुत ही अच्छा लग रहा होगा, लेकिन रुकिए जनाब, आधी कहानी सुन के मत भागिए, असली कहानी तो अभी बाकी है। हर सिक्के के दो साइड होते हैं। अगर हम कहें कि डॉलर और रुपया बराबर होने से जितना फायदा होगा, उससे कहीं ज़्यादा नुकसान भी होगा। देखिए, इंपोर्ट अगर सस्ता होगा तो एक्सपोर्ट महंगा हो जाएगा। एक्सपोर्ट महंगा होने से इंडियन प्रोडक्ट्स दूसरे देशों के मुकाबले ज़्यादा महंगे हो जाएंगे और कोई भी कंट्री भारत से महंगे दाम पे सामान नहीं खरीदेगा, क्योंकि उसे वही सामान सस्ते में दूसरे कंट्री से मिल जाएगा। किसी भी कंट्री का एक्सपोर्ट कम हो जाए तो उसकी इकोनॉमी पर बुरा असर पड़ता है। फॉरेन इन्वेस्टमेंट भारत की इकोनॉमी को ग्रो करने में हेल्प करता है। विदेशी कंपनियों का भारत आने का सबसे बड़ा कारण यही होता है कि यहाँ सस्ता मजदूर मिल जाता है। अगर डॉलर और रुपया बराबर हो जाएगा तो मजदूर की कॉस्ट विदेशी कंपनी के लिए बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। विदेशी कंपनियों को भारत में उतना ही खर्च करना होगा जितना वह अमेरिका जैसे देश में कर रही हैं। ऐसे में विदेशी कंपनियां अपना बोरिया बिस्तर लेकर चली जाएंगी और भारत में बेरोजगारी बढ़ जाएगी। बेरोजगारी से बचने के लिए लोग कम सैलरी पर भी काम करने के लिए तैयार हो जाएंगे। जैसे एक अच्छा इंजीनियर 3000 रुपये की सैलरी पर भी काम करेगा। अभी इतनी सी सैलरी में लोग गाड़ी और घर नहीं खरीद पाएंगे। लोगों को बैंकों से लोन लेना पड़ेगा, लेकिन देश के लाखों लोगों को बैंक एक साथ लोन नहीं दे पाएगा और जिन लोगों ने बैंक से लोन लिया होगा वह उसे चुकाने में समर्थ नहीं हो पाएंगे। इसलिए देश के कई बैंक कंगाल हो जाएंगे और दिवालिया होने की कगार पर आ जाएंगे। इसको कंट्रोल करने के लिए भारत सरकार को बहुत सारा रुपया मशीन से छापना पड़ेगा, जिससे करेंसी में इन्फ्लेशन आ जाएगा और रुपए की वैल्यू फिर से डीवैल्यूएट हो जाएगी। फिर से $1 70-80 रुपए के बराबर हो जाएगा और फिर वही पुराना साइकिल दोबारा से कंटिन्यू होगा। इतना सब जानने के बाद आपके मन में कई तरह के सवाल उठ रहे होंगे कि देश की करेंसी का मजबूत होना अच्छा है या कमज़ोर होना।
देखिए, अगर करेंसी मजबूत होगी तो देश में महंगाई कम होगी। इसका सीधा सा जवाब यही है कि किसी भी देश की मुद्रा से महंगाई या अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर कोई खास फर्क नहीं पड़ता है। बहुत से लोगों को लगता है कि सिर्फ विकसित देशों की करेंसी ही मजबूत हो सकती है, विकासशील देशों की करेंसी मजबूत नहीं हो सकती। हम आपको बता देते हैं कि जापान एक विकसित देश है। आज दुनिया का बच्चा बच्चा जापान की टेक्नोलॉजी के बारे में जानता है, लेकिन फिर भी जापान की करेंसी भारत से कमज़ोर है। देश की मुद्रा का मजबूत होना अच्छा माना जाता है, लेकिन भारत जैसे एक विकासशील देश को उससे कोई खास लाभ नहीं मिलेगा। जितना नुकसान करेंसी के कमज़ोर होने से होगा, उतना ही नुकसान करेंसी के मजबूत होने से भी होगा। ऐसे में अंतर्राष्ट्रीय बाजार के अनुसार ही रुपए की कीमत तय होनी चाहिए। हालांकि भारत की सरकार रुपए को गिरने से बचाने के लिए लगातार मेहनत करती है, क्योंकि रुपए की कीमत में ज़्यादा हेर फेर करने की कोशिश की तो इसके अंजाम बहुत बुरे हो सकते हैं। अब सवाल ये आता है कि क्या कभी $1 और 1 रुपए की कीमत बराबर हो पाएगी? अभी फिलहाल कुछ सालों में तो ऐसा करने के हालात नज़र नहीं आ रहे हैं, लेकिन अगर भारत तेज़ी से विकास करता है और एक विकसित देश बनने में कामयाब हो जाता है तो आने वाले 50 से 100 सालों में रुपए की कीमत अंतर्राष्ट्रीय बाजार में काफ़ी मजबूत हो सकती है। इसके लिए भारत को इंपोर्ट से ज़्यादा एक्सपोर्ट पर बढ़ावा देना होगा। इंपोर्ट की जाने वाली चीज़ों की मैन्युफैक्चरिंग देश में ही करनी होगी, तब जाकर रुपए की स्थिति सुधर सकती है। फिलहाल हमें करेंसी की हाई वैल्यूएशन के बारे में नहीं सोचना चाहिए जब तक कि हम अपनी इकोनॉमी को स्टेबल नहीं कर लेते और हम खुद ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं कर लेते। हमें दोनों का बैलेंस बनाकर ही आगे बढ़ना होगा। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आपको आज की ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर हाँ, तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमें कमेंट करके बताएं कि इस बारे में आपकी क्या राय है।